Hello friends, welcome to my channel. आज हम डिज़ाइनर A-Line Kurti बनाएंगे। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसके लिए मैंने 2.5 मीटर फैब्रिक लिया है, ये कॉटन का है। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो 19 इंच की है और इसकी जो लेंथ है वो हमने 44 इंच ली है। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। अब यहीं से हम आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ 11 इंच। आपका जो चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। अभी ऊपर से हम कमर की लेंथ लेंगे तो कमर की लेंथ मैं ले रही हूँ 14 इंच और हिप की लेंथ भी लेंगे तो हिप की लेंथ मैं ले रही हूँ 20 इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ 9 इंच। और अभी जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें हिप का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ 11 इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी इस पॉइंट को हम क्रॉस में एक्सटेंड कर देंगे नीचे तक। तो इस तरह से इसे A-Line शेप में हमें ड्रॉ करना है। अब यहाँ पर हम ढाई से तीन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। इससे हमारे साइड से कोने नहीं निकलेंगे। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ फोर इंच। यहाँ पर भी हम थ्री इंच ले लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। उसके बाद राउंड शेप दे देंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी हम राउंड शेप दे देंगे।
तो मार्किंग हो गई है, अभी हम कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी इसे हम सेंटर से कट कर लेंगे। तो फ्रंट में हम बटन प्लेकेट बनाएंगे, इसके लिए हम इसे सेंटर से कट कर देंगे। तो इस तरह से हमने इसे सेंटर से कट कर लिया है। तो ये हमारा फ्रंट का पार्ट इस तरह से आएगा। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और ये फोर फोल्ड हमने लिया है नाइन इंच का। जितना आपका आर्म होल है उससे ढाई से तीन इंच ज़्यादा लेना है। और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है इलेवन इंच। अभी यहाँ पर ओपन साइड से थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम स्लीव्स का शेप देंगे इस तरह से। अब यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। यहाँ पर सेंटर में कट लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद हम यहाँ से फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो हमने फ्रंट का आर्मोल कट कर लिया है। तो इस तरह से ये हमारे दोनों साइड के दो स्लीव्स हैं। अभी हम स्टिचिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट का पार्ट लिया है और यहाँ पर लेफ़्ट साइड में हम स्ट्रिप अटैच करेंगे। तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो विड्थ है वो हमने थ्री इंच ली है। तो स्ट्रिप को हम लेफ़्ट साइड के ऊपर रखेंगे उल्टा और किनारे से सिलाई लगा के इसे अटैच करेंगे। और राइट साइड के लिए भी हमने स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो विड्थ है वो हमने टू इंच ली है। इसे भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो हमने दोनों स्ट्रिप को यहाँ पर अटैच कर लिया है।
अब ये जो हमारी थ्री इंच वाली स्ट्रिप है, इसे हम इस तरह से सीधी साइड में करेंगे। और यहाँ पर हमें हाफ़ इंच का सबसे पहले फोल्ड करना है। उसके बाद हम इसे इस तरह से फोल्ड करते हुए रखेंगे इसके ऊपर। और ये वाली स्ट्रिप हमें वन इंच बाहर की तरफ़ रखनी है। और ये जो दूसरी स्ट्रिप है, इसे हमें सबसे पहले एक फोल्ड करना है। और उसके बाद हमें इस स्ट्रिप को पूरा ही फोल्ड करना है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो हमने स्ट्रिप को फोल्ड कर लिया है। अभी जो वन इंच बाहर की तरफ़ स्ट्रिप है, इसके ऊपर हमें दूसरे पार्ट को ओवरलैप करना है इस तरह से। और शोल्डर से हमें थर्टी इंच पर एक मार्क करना है। अब यहाँ से हम जहाँ पर हमने मार्क किया है, वहाँ तक हम इसे स्टिच करेंगे। उसके बाद इसे ओपन रखेंगे। तो हमने इसे स्टिच कर लिया है। नीचे से ये हमारा स्लिट रहेगा। बाद में हम यहाँ पर बटन स्टिच कर लेंगे। अभी हम फ्रंट का नेक बनाएँगे तो इसके लिए हमने इसी शेप की स्ट्रिप ली है। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी हम यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेंगे। और उसके बाद हम इस स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे और टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो हमने टॉप स्टिच लगा लिया है, बाद में यहाँ पर हम हैंड स्टिच करेंगे। तो इस तरह से ये हमने फ्रंट का नेक रेडी कर लिया है। अभी हम बैक नेक बनाएँगे। तो बैक नेक बनाने के लिए भी हमने इसी शेप की स्ट्रिप ली है। इसे भी इसके ऊपर रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पर हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे। और कट लगाने के बाद में हम स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेंगे और बैक का नेक रेडी कर लेंगे। तो हमने बैक नेक रेडी कर लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। दोनों की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ़ रखनी है और शोल्डर्स अटैच कर लेना है। अभी हम स्लीव में पैटर्न बनाएँगे। तो सबसे पहले हम एक साइड की स्लीव को साइड में रखेंगे और ये हमने स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो लेंथ है वो हमने सिक्स इंच ली है और इसकी विड्थ हमने स्लीव्स बॉटम से दो इंच ज़्यादा ली है। अभी स्ट्रिप को फोल्ड करेंगे और इसे हम सेंटर से कट कर देंगे।
तो हमने स्ट्रिप को सेंटर से कट कर लिया है। अब यहाँ पर हम डबल फोल्ड कर देंगे इस तरह से। दूसरे साइड को भी डबल फोल्ड करेंगे। तो हमने यहाँ पर डबल फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पर हम पट्टी अटैच करेंगे। तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो विड्थ है वो हमने टू इंच ली है। तो स्ट्रिप को हमें फोल्ड करना है और इसके ऊपर रख देना है फोल्ड करते हुए। और यहाँ पर दोनों साइड में हम सिलाई लगा के स्ट्रिप को अटैच कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी इसके हम सेंटर पर एक मार्क कर लेंगे और उसके बाद इन दोनों पार्ट्स को हम इसके ऊपर उल्टा रख देंगे। बिल्कुल सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए रखना है हमें और यहाँ पर सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेना है। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब इस स्ट्रिप को हम सीधी साइड में टर्न करेंगे और पीछे के साइड से जो हमारा फैब्रिक है उसको हम इस तरह से टर्न करेंगे अंदर की तरफ और यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लेंगे और स्लीव्स के बॉटम को हम डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पर ये हमारा इस तरह से स्लिट रहेगा। तो देखिए इस तरह से हमने बॉटम को डबल फोल्ड कर लिया है और सेम इसी तरह से हमने दूसरा स्लीव्स भी रेडी कर लिया है। अभी हम शोल्डर पे स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इस तरह से इसे स्टिच कर लेना है और इसी तरह से दूसरा स्लीव भी अटैच कर लेना है। तो हमने दोनों साइड की स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी वेस्ट में हम एक स्ट्रिप अटैच करेंगे। तो शोल्डर से हम 13.5 इंच पर मार्क करेंगे और इस लाइन को हम सीधा कर लेंगे स्केल से। अभी साइड से हम टू इंच का मार्जिन छोड़ेंगे क्योंकि टू इंच हमारा सिलाई में जाएगा फिटिंग के लिए। अब दूसरे साइड में हम टू इंच पर ही मार्क करेंगे। तो ये जो हमने लाइन बनाई है इसके ऊपर हम स्ट्रिप अटैच करेंगे। तो इसके लिए ये हमने एक स्ट्रिप ली है और स्ट्रिप की जो विड्थ है वो हमने 1.5 इंच ली है। तो सबसे पहले स्ट्रिप को हमें डबल फोल्ड करना है और इस तरह से फोल्ड करते हुए इसे स्टिच करना है। तो ये मैं आपको मशीन पे स्टिच करके दिखाऊंगी। तो ये हमारी लाइन है और ये स्ट्रिप को हम सबसे पहले डबल फोल्ड करेंगे। उसके बाद एक साइड से भी इसे फोल्ड करना है और जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ से हम इसे सिलना शुरू करेंगे और लाइन के बीचों बीच रखेंगे स्ट्रिप को और इसे स्टिच कर लेंगे। और यहाँ पर एक्स्ट्रा स्ट्रिप को कट करेंगे और वापस हम इसे डबल फोल्ड करेंगे। अभी सेम इसी तरह से दूसरी साइड में भी हम इसे फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो इसके अंदर से हम इजीली डोरी डाल पाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी इसे बैक साइड में टर्न करेंगे। अब सेम इसी तरह से हमें बैक साइड में भी स्ट्रिप को अटैच करना है। तो शोल्डर से हम 13.5 इंच पर मार्क करेंगे और इस लाइन को सीधा करेंगे और दोनों साइड में हम दो इंच का मार्जिन छोड़ देंगे। और ये हमने स्ट्रिप ली है तो स्ट्रिप को हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने बैक साइड में भी स्ट्रिप को स्टिच कर लिया है। उसके बाद हमें इसे उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग कर लेनी है और इसके बॉटम में डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने कुर्ती की फिटिंग कर ली है। अभी इसके अंदर हम डोरी डालेंगे। तो इस तरह से हमने दो डोरियाँ बनाई हैं। एक डोरी हम फ्रंट पार्ट में डालेंगे और एक बैक पार्ट में डालेंगे। तो इस तरह से पिन की हेल्प से हम डोरी को अंदर डालेंगे। देखिए अब इसी तरह से हम बैक साइड में भी डोरी डाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने दोनों साइड में डोरी को डाल लिया है। अभी साइड में हम इस तरह से नॉट बांधेंगे और डोरी के एंड में हम फैब्रिक लटकन लगा लेंगे।